नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी ऑनर के डिवाइस पर यदि आपको ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम है तो दोस्तों कैसे इस प्रॉब्लम को आप यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अब ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम जो है सिर्फ ऑनर फ़ोन पे नहीं, काफ़ी सारे फ़ोन पे ये प्रॉब्लम्स आते रहते हैं, ठीक है। जब भी दोस्तों हमारा जो रैम है उसमें प्रॉब्लम हो जाते हैं या तो फिर हमारा जो यहाँ पर स्टोरेज है वो कम हो जाता है, तब हमें ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम सामने आ जाते हैं, या तो फिर जब भी डिवाइस काफ़ी ज़्यादा ऑल हो जाते हैं तभी भी हमें प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी आ, चिंता करने की ज़रूरत नहीं, मैं आपको सॉल्यूशन दूंगा ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम को फिक्स करने का। तो दोस्तों यहाँ पर यदि आप सॉल्यूशन करते हैं तो काफ़ी दिन तक आपको ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, लेकिन आपको प्रोसेस जो है पूरा फॉलो करना होगा। आप यहाँ पर दोस्तों कोई भी प्रोसेस जो है फॉलो करने से मना नहीं कर सकते इस कंडीशन पे, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हम जो भी कुछ भी यूज़ करते, जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर फ़ोन को ऐसे ही छोड़ दिया, जब आप दोस्तों अनलॉक करते हैं मोबाइल को तब भी दोस्तों ब्लैक स्क्रीन हो जाते हैं। कभी तो कभी कभी दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि आप जो है यूज़ करते रहते हैं अपने डिवाइस को, ठीक है, आप कोई एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी दोस्तों ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम हो जाते हैं और आपका एप्लीकेशन ऑन नहीं हो पाते। तो इस तरह का होते हैं ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम। तो अभी दोस्तों इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर पे आप देख के जान लीजिएगा, वीडियो को अंत तक देखिए। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे तरफ से जो है लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देरी के हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो आपको क्या करना है ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। आप दोस्तों जब भी ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप दोस्तों उसमें रिबूट कर सकते हैं, ठीक है, रिस्टार्ट कर सकते हैं। तो आप दोस्तों जब तक कि अपने मोबाइल को रिस्टार्ट नहीं करते हैं आपका फ़ोन जो है ब्लैक स्क्रीन ही रहेगा, ठीक है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर जो है अपने पावर बटन, आपने जो पावर बटन है उसको प्रेस एंड होल्ड करना है और रिस्टार्ट कर देना है मोबाइल को। जब मोबाइल रिस्टार्ट होगा तो आपका फ़ोन इस तरह का दिखाई देगा, ठीक है। तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है, आपको स्टोरेज वगैरह को चेक करना है। सेटिंग पर जाइए, स्टोरेज पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ जाने के बाद दोस्तों आप स्टोरेज को चेक कीजिए कि आपका स्टोरेज किस कंडीशन पे है। यदि स्टोरेज बहुत ही ज़्यादा फुल है तो आपको स्टोरेज यहाँ पर काम करवाना होगा, ठीक है। आप गूगल ड्राइव के मदद से कुछ पिक्चर वीडियोस में शिफ्ट कर सकते हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं, चाहे तो आप कुछ फाइल्स को जो है डिलीट भी कर सकते हैं। तो मेक श्योर कि आप थोड़ा सा एम्प्टी स्पेस हमेशा रखें, ठीक है। ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम आया है तो दोस्तों कम से कम आपको हाफ स्पेस एम्प्टी करना होगा, ठीक है। तो मेरे पास तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है, लेकिन दोस्तों आपके पास यदि स्टोरेज नहीं है तो दोस्तों आपको यहाँ पर ये सभी सॉल्यूशन करना होगा।
उसके बाद दोस्तों जाइए सेटिंग पर दोबारा से बैटरी पर क्लिक कीजिए। उसमें क्लिक करने के बाद ऐप लॉन्च पर जाइए और दोस्तों ये बटन को ऑफ कर दीजिए, ठीक है, मैनुअल मैनेज ऑल ऑटोमेटिकली, तो ये बटन को ऑफ कर दीजिए। तो फिलहाल तो दोस्तों मैं तो इसको ऑन ही रखने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन आपके पास यदि ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम आया है तो दोस्तों आपको इसे ऑफ करना होगा बटन को, क्योंकि दोस्तों आपका जो बैकग्राउंड ऐप है वो बंद हो जाएगा, ठीक है, इसको ऑफ करने से। तो आप ये कर दीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आप जो है थोड़ा सा एप्लीकेशंस को चेक कीजिए। यदि आपने काफ़ी सारा जो एप्लीकेशन से इंस्टॉल कर रखा है तो अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। आपको ज़्यादा एप्लीकेशन यहाँ पर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम जो है एप्लीकेशन के मदद से आते हैं। यदि आपने कोई ब्राउज़र से जो है एप्लीकेशन को लिया है तो वो भी आपके मोबाइल को जो है डैमेज कर सकते हैं। तो आप दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो एप्लीकेशंस जो भी ब्राउज़र से इंस्टॉल किया है उसको अनइंस्टॉल कीजिए। यदि काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशन है तो उनको भी अनइंस्टॉल कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप अपने मोबाइल स्पेस को क्लियर ही कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब सॉल्यूशन करने के बाद दोस्तों आपको जो है डिवाइस का सॉफ्टवेयर भी अपडेट कर देना है। तो सिस्टम पर जाइए, सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाइए और मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए। तो बस दोस्तों आपको पूरा ये सॉल्यूशन करना है। उसके बाद दोस्तों देखिए आपका जो प्रॉब्लम है ब्लैक स्क्रीन का, काफ़ी दिन के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि आपको जो है यहाँ पर लगता है कि इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, आपको दोबारा से वही ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम है, तो दोस्तों एप्लीकेशन में ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम डिफरेंट है, मोबाइल पे ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम डिफरेंट है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग पर जाना है, सिस्टम को ओपन करना है और दोस्तों रीसेट कर देना है। तो इस बार आपको यहाँ रीसेट फ़ोन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो आपको पूरा जो डेटा है उसको इरेज करना होगा। तो फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिए। तो फैक्ट्री डेटा रीसेट करने से आपका जो मोबाइल है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो बस आपको दोस्तों यहाँ पर पूरा सॉल्यूशन करना है। तो फैक्ट्री डेटा दोस्तों आप लास्ट में कीजिएगा। तो ये करने से दोस्तों ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम जो है काफ़ी दिन के लिए यहाँ से चला जाएगा और आपको ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बस आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पर फॉलो करना है और देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.